नमस्ते। शिशु वाटिका में बारह व्यवस्थाएँ हैं, उनमें से एक व्यवस्था कौन सी है? प्रयोग। प्रयोग में भी पहले वाले वीडियो में प्रयोग करवाए थे, घुलनशील, अघुलनशील, डूबना और तैरना। कौन सी वस्तु घुलती है, कौन सी डूबती है, कौन सी तैरती है। आज मैं आपको खट्टा और मीठा का प्रयोग बताऊंगी। खट्टा और मीठा का स्वाद भैया को बताना है कि कौन सी चीज़ खट्टी है। जैसे कि यह है केरी। केरी है तो भैया को हम केरी को दिखा सकते हैं कि ये कैरी कैसी होती है, खाने में खट्टी होती है। उसको चखाना है, उसकी जीभ पर, उसकी टंग पर हम बताएंगे कि ये कैसी है चाख के, तो वो भैया अपने आप बता देगा कि ये कैसी है, स्वाद में कैसी होती है, खट्टी। अगर खट्टी होगी तो उसको ध्यान में रहेगा कि ये वस्तु, ये चीज़ खाने में खट्टी होती है। केरी कौन क्या है ये? केरी। केरी कैसी होती है? खट्टी। केरी पक के क्या बन जाती है? आम बन जाता है। जो पक जाता है उसको हम, वो हम पीला पीला हो जाता है, वो क्या बन जाता है? आम, है ना। और ये केरी से क्या बनता है? अचार भी बनता है। केरी से अचार बनता है, केरी से अमचूर भी बनता है, कई चीज़ें बनती है, वो खट्टी होती है। तो भैया को हम स्वाद बता सकते हैं। जैसे कि ये देखो, ये बहन है, ये भैया को नींबू होता है ना, नींबू, वो भी एक, जो वो भी बहुत खट्टा होता है, तो उसको जीभ पर चखा कर उसको स्वाद बता रही कि ये कैसा होता है खाने में, तो वो बताएगा कि ये खट्टा है, कैसी है। उसको चीज़ आंखें बंद करनी है, उस भैया की आंखें बंद कर दो और बोलो कि मैं आपके जीभ पर आपको स्वाद बताती हूँ, आप स्वाद बताना मैंने आपको क्या चखाया। केरी चखाई तो केरी बोलेंगे तो वो बता देगा खट्टी है। और ये देखिए, ये भी केरी का, केरी होती है, उसको सुखाकर उसको पीस कर क्या बनाया गया है? अमचूर। ये अमचूर है, ये भी खाने में खट्टा होता है। इसमें इसको ये सब्जी में डालते हैं तो उसको मसालों का भी ज्ञान रहेगा कि ये सब्जी में डालते हैं, अमचूर है और क्या है खाने में खट्टा है, तो उसको भी मसालों के साथ में उसको चखाना भी है, साथ में जीभ पर उसको रखेंगे तब पता चलेगा। ये देखिए, पहले बताया खट्टा, अब देंगे, अब है मीठा। मीठे में क्या है ये? शहद। शहद बहुत ही मीठा होता है, सब में सबसे ज़्यादा मीठा क्या होता है? शहद। शहद शहद होता है। भैया को बताना है कि ये कैसा है खाने में, मीठा है, कैसे बनता है शहद, कौन बनाता है, मधुमक्खियाँ बनाती है। तो उसको एक चीज़ के बारे में अथाह उसको जानकारी मिल जाती है कि शहद है। नहीं तो भैया क्या खा तो ज़रूर लेता, उसको पता नहीं होता कैसे बनता है, उसको बताना भी है साथ साथ में, खिलाने के साथ साथ में, तो उसको स्थायी ज्ञान हो जाएगा कि ये शहद है, मधुमक्खी से बनता है। जो मधुमक्खियाँ होती है वो फूलों से रस प्राप्त करती है और रस से ये शहद बनाती है। और शहद खाने में कैसा होता है? मीठा। और मीठा क्या है? ये सभी प्रकार की मिठाइयाँ हैं जो खाने में कैसी होती है? मीठी। तो भैया को बताना है कि ये खाने में मीठी होती है और जो पहले मैंने आपको बताया वो क्या था? खट्टा। तो अभिभावक महोदय से निवेदन है कि वो भैया को खट्टा और मीठे का प्रयोग करवाए और साथ साथ में उसको जानकारी देवे और उसको अच्छे से बताए। अब हम थोड़ी सी सब्जियों का ज्ञान लेते हैं। सब्जियां बच्चों को क्या है, अधिकतर सब्जियां खाना पसंद नहीं है, तो हम सब्जियां उसको बताना है कि ये कौन सी सब्जी है, सब्जी के बारे में बताना। वो सब्जी खाता ही नहीं है, बहुत ही कम खाते हैं। तो ये कौन कौन सी सब्जी है उसके बारे में उसके नाम बताना। पहले है ये देखिए चकुंदर, फिर है करेला, फिर शिमला मिर्च, खीरा और कद्दू, पेठा और पत्ता गोभी, बैंगन, मक्का, गोभी, फूल गोभी, टमाटर, गाजर, फलियाँ, मिर्ची, लाल मिर्ची, अदरक, मूली, धनिया और लहसुन, पत्ता वाले प्याज, पालक, आलू और मटर। तो भैया को बताना है कि ये हम उसे पहचान भी हो जाएगी, साथ साथ में वो अच्छे से खाना भी सीख जाएगा और उसको खट्टा और मीठे का प्रयोग भी करवाना है। अभिभावक महोदय से निवेदन है कि जो वीडियो करवाएं वो।